नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Rojgar aspirant में। तो आज हमारा क्लास टू रहने वाला है practice set का, जो कि हिंदी का practice set हम लोग कल से कर रहे हैं। तो ठीक है, तो अगर आप लोग भी अगर पहला practice set नहीं देखे होंगे तो आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें भी बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नए नए क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। हम थोड़ा नए नए क्वेश्चन लेकर चलेंगे ताकि इससे इससे काफ़ी आप लोग की तैयारी में काफ़ी हेल्प मिले। और जो भी आ, कोई अगर नया हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब हम लोग practice set शुरू कर दिए। ठीक है, तो देखिए अब हम लोग अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं कि पहला क्वेश्चन हमारा गद्यांश है, जो कि गद्यांश का हर क्वेश्चन आपको पांच क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो चलिए हम लोग अपना पहला क्वेश्चन देखिए, गद्यांश गद्यांश पढ़कर हम आपको, आपको हम समझाते हैं। देखिए तो क्या है गद्यांश, उसे हम पढ़ते हैं। तो देखिए, देश की हित चिंता में जिसने शरीर पर थोड़े से वस्त्र रखना ही अपना कर्तव्य समझा और जो छिड़काए होकर भी महान आत्मा का स्वामी था, उस मोहनदास करमचंद गांधी को हमारा नमस्कार हो। ठीक है, वही आत्मा था, वही राष्ट्रपिता था। नए भारत के निर्माण निर्माण में जो कार्य उन्होंने किया वह स्वर्ण अक्षरों में लिखा हुआ है। उस महान आत्मा की भौतिक देह पिस्तौल की गोलियों से 30 जनवरी 1948 को समाप्त हो गई। सत्य अहिंसा के पुजारी उस महात्मा को हमारा प्रणाम है। गा, गांधी जयंती गांधी का जन्म दिवस है। यह प्रतिवर्ष 2 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो चलिए हम लोग गद्यांश पढ़कर आपको सम, समझा दिए। तो चलिए अब क्वेश्चनों करते हैं, गद्यांश के क्वेश्चनों को। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या कर रहा है कि पहला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि महान आत्मा का स्वामी कौन है। तो इसमें देखिए थोड़ा सा एग्जामिनर इसमें ऑप्शन से खेल गया है। यहाँ पे देखिए जो लोग पूरा नहीं, चारों ऑप्शन नहीं पढ़ेंगे वो पहले ही ऑप्शन या दूसरा ही ऑप्शन पर टिक करके चले जाएंगे, लेकिन पहले ही ऑप्शन या दूसरे ऑप्शन को टिक करके चले जाएंगे, लेकिन हमारा करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा सी, जो कि आपको करेक्ट आंसर दिख रहा होगा सी, मोहनदास करमचंद गांधी, क्योंकि हमारा ऊपर पूरा का पूरा नाम दिया गया है गद्यांश पर, तो जो गद्यांश में बातें कही गई हैं उसी को लेकर हम लोग करेक्ट आंसर इसमें करेंगे। ठीक है, तो चलिए कौन सा अब दूसरा क्वेश्चन हमारा है। दूसरा क्वेश्चन क्या कर रहा है कि गांधी जयंती कब मनाते हैं। तो आपको तो ये तो जीएस का भी क्वेश्चन हो जाता है एक, एक तरह से, तो लेकिन हम लोग को पता है ऊपर गद्यांश में मिला था कि दो अक्टूबर को गांधी जयंती मनाया जाता है। ठीक है, तो वैसे भी आप लोग सभी लोग को पता होगा, अब गद्यांश भी नहीं पढ़ते तभी भी इसका आंसर कर लेते। ठीक है, तो अगला तीसरा क्वेश्चन हमारा क्या कर रहा है, तीसरा क्वेश्चन कर रहा है छिड़काए का अर्थ है। तो छिड़काए का क्या अर्थ होता है, तो अगर आप लोग को छिड़काए का अर्थ नहीं पता होगा, लेकिन आप लोग गांधी जी की फ़ोटो या तस्वीर देखे होंगे तो आप उसमें देखे होंगे कि दुबला तो पतला शरीर था, तो क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर दुबला और पतला शरीर था, क्योंकि लंबा शरीर होगा नहीं, मोटा शरीर था ही नहीं उनका, चौड़ा शरीर हमारा ऑप्शन होगा होगा ही नहीं, यानी कि सी ऑप्शन ही करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन हमारा देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सत्य और अहिंसा किसके हथियार थे। तो सत्य और अहिंसा किसके हथियार थे, गांधी जी के हथियार थे। डी ऑप्शन ही हम लोग को दिख रहा है, डी ऑप्शन ही सही ऑप्शन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या करा है, गांधी जी द्वारा किए गए कार्य लिखे गए हैं। तो गांधी जी द्वारा किए गए कार्य किस लिखे गए हैं, इतिहास में, संविधान में, पुस्तकों में, देखो और स्वर्ण अक्षरों में। तो जो गद्यांश हमारे बात मिली है, जो गद्यांश पंक्ति मिली है उसी को हम करेक्ट आंसर मान के चलेंगे। तो क्या होगा हमारा, मान के क्या करेंगे, वही करेक्ट आंसर हमारा होगा ही। तो कौन सा ऑप्शन हमारा हो जाएगा, डी। डी ऑप्शन ही स्वर्ण अक्षरों में, स्वर्ण अक्षरों का ये बात हुई थी वहाँ पर, तो स्वर्ण अक्षरों में लिखे गए हैं उनके कार्यों को, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा गद्यांश के पाँच क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या करेगा, प्रत्यक्ष के द्वारा अप्रत्यक्ष का चमत्कार पूर्ण वर्णन अलंकार का लक्षण है। तो थोड़ा सा ये नया क्वेश्चन आप लोग के लिए हो जाता है, तो नया क्वेश्चन हो जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर अगर आप लोग को नहीं भी पता होगा तो फिर भी आप लोग लगाएंगे प्रत्यक्ष को अप्रत्यक्ष बता रहा है, यानी कि प्रत्यक्ष भी अप्रत्यक्ष, यानी कि अनुमान लगा रहा है, जो कि ऑप्शन ए में ही लग जा लिख, लिखा ल, मिल रहा है आपको कि अनुमान, यानी कि अनुमान अलंकार हमारा हो जाएगा प्रत्यक्ष को अप्रत्यक्ष। एकावली तो आप जैसे कि आप एलिमिनेशन भी लगा सकते हैं, एलिमिनेट भी कर सकते हैं, एकावली तो हो नहीं सकता। एकावली, एका, एकावली का मतलब एक, एक आ रहा है, यानी कि एक की बात यहाँ पर हुई नहीं है। परिकर तो हम नहीं जानते, इसको छोड़ देंगे। फिर कारण, कारण माला, यानी कि ये भी नहीं ऑप्शन होगा, यानी कि हमारा करेक्ट आंसर अनुमान ही हो जाएगा। चलिए सातवां क्वेश्चन देखते हैं, जायसी किस धारा के कवि थे? तो जायसी किस धारा के कवि थे, आप सभी लोग को पता होगा, ये साहित्य से क्वेश्चन है और साहित्य से एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन हर शिफ्ट में बनना तय है। तो ठीक है, तो जायसी आप लोग को सीधे सीधे इसका आंसर है कि प्रेम मार्गी भक्ति धा, भक्ति धारा के एक कवि थे जायसी, ठीक है। तो ये ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन हो गया हमारा। आठवां क्वेश्चन देखते हैं, नीचे दिए गए तत्सम तद्भव शब्दों के युग्म का कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण है? तो यानी कि चा, चार में तीन सही होंगे और एक गलत होगा। तो आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो क्षीर का खीर होता है, ठीक है, दुग्ध, दुग्ध का दूध होता है, दधी का दही होता है, घृत का घी होता है। लेकिन देखिए यहाँ पर बहुत थोड़ा सा ही आपको दिखेगा, थोड़ा सा ही गलती दिखेगा। यहाँ पे क्या है कि बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि दधी, दधी ऐसे नहीं लिखा जाता है, धी पर छोटी की मात्रा होती है, यानी कि करेक्ट आंसर हमारा बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? तो इसका तो सभी लोगों को आंसर पता होगा, संयुक्त व्यंजन हमारा कौन सा हो जाएगा, बी। तो फिर तुरंत आगे हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या क्या है कि निम्न में से दंत्य ध्वनि है, इसके बाद दंत्य ध्वनि हमारे क्या होती है, दंत्य ध्वनि जो कि त वर्ग होता है, जो हमारा वो पूरे दंत्य ध्वनि होती है। तो इसमें सीधे सीधे आपको सी ऑप्शन में त लिख रहा है, तो हमारा सी ऑप्शन ही सही हो जाएगा। और ऐसे तो आपको पता, इसका क्रम पता होना चाहिए कि पहले कंठ आता है, कंठ के बाद फिर तालु होता है, तालु के बाद मूर्धा होता है, मूर्धा के बाद दंत होता है, दंत के बाद फिर हमारा ओष्ठ आता है। और, और वर्ग क्या होते हैं, कचट तप, यानी कि क च ट और तप, त और प, ठीक है, ये हमारा वर्ग होते हैं। तो उन वर्ग में जो आएंगे वो दंत्य ध्वनि हो जाएंगे, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारहवां क्वेश्चन हमारा क्या कराए, ग्यारहवां क्वेश्चन कराए कवि बिहारी का जन्म कहाँ हुआ था? तो कवि बिहारी का जन्म हमारा कहाँ हुआ था, ये अच्छे लेवल का क्वेश्चन है कि कवि बिहारी का जन्म कहाँ पे हुआ था। एक क्वेश्चन देखिए, एक क्वेश्चन पूछा गया था साहित्य से ही, मीराबाई का ज, के क्या थे, मीराबाई के शायद गुरु पूछा था, एक शिफ्ट में आया था सत्रह या अठारह फरवरी के एग्जाम में। तो ऐसे ही बिहारी का जन्म पूछा गया था कि बिहारी का जन्म कहाँ हुआ है। तो बिहारी का जन्म कहाँ हुआ है आप लोग को सीधे सीधे ऑप्शन यानी कि ग्वालियर, जयपुर में, ग्वालियर में हुआ था। जय जयपुर में जय सिंह के दरबारी कवि हुआ करते थे और बिहारी सतसई इन्होंने इन्होंने इनकी ही रचना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उस तपस्वी से लंबे थे देवदार, दो चार खड़े में अलंकार है। तो इसके इसका सही सही करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा प्रतीप अलंकार। प्रतीप अलंकार ये होगा, होगा। काफ़ी लोग अतिशयोक्ति मान के चलेंगे, लेकिन अतिशयोक्ति नहीं होगा, क्योंकि अगर अतिशयोक्ति होगा तो देवदार देवदार वृक्ष तो हमेशा ही यानी कि क्या लंबे होंगे तपस्वी या किसी व्यक्ति से। तो यानी कि अगर अगर ये कहा जाता है कि व्यक्ति लंबा है देवदार वृक्ष वृक्ष से, तब तो यहाँ पे अतिशयोक्ति हो जाता है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं कहा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा प्रतीप, प्रतीप अलंकार हो जाएगा इसमें। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कर रहा है, अगला क्वेश्चन है कि हमारा कि अष्ट, अष्ट का तद्भव रूप है। तो अष्ट का तद्भव रूप सभी लोग को पता होगा आठ होता है। ठीक है, अष्ट का तद्भव आठ होता है। अगला क्वेश्चन हमारा देखें, जेते तुम तारे तेते नभ में तारे, इस पंक्ति में निम्न विकल्पों में से कौन सा सही अलंकार का चयन कीजिए। सही अलंकार कौन सा है इसमें? तो इसका देखिए, जेते तुम तारे, तुम तारे का मतलब यहाँ पे जैसा कि तुम तारा, यानी किसी की जैसे कोई कोई कह रहा है कि जैसे कि तुम तारा हो किसी के, यानी कि अब या कोई माँ करे कि तुम जैसे तुम तारे हो, तेते नभ में न तारे, यानी कि नभ में जो तारा है वैसा तारा नहीं है। तो यानी कि यहाँ पर देखिए तारा का दो, जो यहाँ पर तारा है, इस तारे के दो अर्थ आपको मिल रहे हैं। तो यानी कि जब एक ही शब्द पंक्ति में दो बार आए और दोनों अलग अलग अगर अर्थ देते हैं तो इसमें करेक्ट इसका अलंकार कौन सा हो जाता है, यमक अलंकार। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, यमक अलंकार। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? तो इसमें कौन सा रस होगा? आप लोगों को सीधे पता होगा कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरे न कोई, यानी कि इसमें करेक्ट आंसर आपको कौन सा हो जाएगा, बी, श्रृंगार रस है इसमें। ठीक है, श्रृंगार रस ही होगा, शांत तो हो नहीं सकता और करुण होगा नहीं, और यहाँ पर हास्य तो हो ही नहीं सकता क्योंकि हास्य की कोई बात ही नहीं की गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि गोबर गणेश यह किस समास का उदाहरण है? तो गोबर गणेश तो इसमें कौन सा आ, समास हो जाएगा, तत्पुरुष समास होगा। गोबर और गणेश इसमें द्वंद्व समास न कर दीजिएगा कोई, क्योंकि गोबर और गणेश दोनों प्रधान नहीं है। ठीक है, तो गोबर गणेश में हमारा कौन सा कौन सा समास हो जाएगा? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा करण तत्पुरुष, क्योंकि देखिए इसका कैसे करण तत्पुरुष समझाते हैं। गोबर के गणेश या गोबर के द्वारा बने, गोबर के गोबर के द्वारा बने गणेश, यानी कि या गोबर से बने बने गणेशों का ना, ठीक है। तो से करण तत्पुरुष हो जाएगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन हमारा देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कर रहा है, रहीमन चुप हैं बैठिए देखन दीनन के फेर, जब नीके दिन आइए बनत न लगी हैं बैर, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा दोहा है, ये सीधे सीधे दोहा ही दिख जाएगा आपको, क्योंकि पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्रा होती हैं, ठीक है। रोला में भी रोला रोला नहीं हो सकता, क्योंकि रोला में भी आपको पता होगा कि रोला में चौबीस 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 मात्रा होती है, हर पंक्ति में चौबीस मात्राएँ, ठीक है। तो रोला में हर पंक्ति में चौबीस चौबीस मात्रा होती हैं और इसमें क्या होता है कि पहले और तीसरे चरण में हाँ ग्यारह ग्यारह मात्राएँ और दूसरे और चौथे चरण में तेरह तेरह मात्रा होती है, ठीक है। और अंत में अंत में दो दो आपको गुरु मिल जाएंगे, लेकिन देखिए यहाँ पे गुरु तो है नहीं, यहाँ पे गुरु कहाँ दिख रहा है बेर में, दो गुरु नहीं है, यानी कि रोला तो हो नहीं सकता, यानी कि करेक्ट आंसर हमारा इसका हो जाएगा दो आ, ठीक है। दो आई करेक्ट आंसर है सत्रह का। अब अठारहवां क्वेश्चन देखते हैं। अठारहवां क्वेश्चन क्या कर रहा है कि निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी है, तो शुद्ध वर्तनी है तो शुद्ध वर्तनी क्या है, चर्मोत्कर्ष, चर्म चर्म चर्मास्कर्ष यानी कि और चर्मोत्कर्ष और चर्मोत्स चर्मोरस, यानी कि पढ़ा ही नहीं जा रहा है सर दोस्तों, खुला थोड़ा गलत दे दिया था, यानी कि करेक्ट आंसर हमारा किसका हो जाएगा, सी ऑप्शन ही हो जाएगा चर्मोत्कर्ष, क्योंकि चर्मो चरम चरम धन उत्कर्ष यानी कि चर्मोत्कर्ष, यानी कि सी ऑप्शन ही हमारा करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए उन्नीस क्वेश्चन क्या कराएगा, दिए गए वाक्य खंड में निम्न में से कौन सा खंड त्रुटिपूर्ण है, ठीक है। त्रुटिपूर्ण ज्ञात करना है, यानी कि पढ़िए इसे, भारतवर्ष के प्रति क्षेत्र की, यानी कि इसमें तो कोई त्रुटि दिख नहीं, नहीं दिख नहीं रही है, पूरा ही पूरा सही लिखा गया है, ठीक है। और देखिए बी में देखिए सुंदरता सारे विश्व में, यानी कि इसमें भी कोई त्रुटि नहीं दिख रही है। और यहाँ पर देखिए सबसे सर्वोत्तम है, यानी कि सबसे, यहाँ पर देखिए दो आप दो आ गए, सबसे भी आ गया और सर्वोत्तम भी आ गया, जो कि दोनों का दोनों का मतलब एक ही है, सबसे सबसे और प्लस उत्तम, यानी कि सबसे उत्तम जो है वो सर्वोत्तम है, और इसमें सर्वोत्तम में अपने आप ही सबसे है, तो यानी कि इसमें सबसे नहीं होना चाहिए। तो यानी कि हमारा कौन सा त्रुटिपूर्ण वाक्य हो जाएगा, त्रुटि पूर्ण खंड हो जाएगा हमारा, यही सी ऑप्शन ही हमारा करेक्ट त्रुटिपूर्ण खंड है, ठीक है। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आशा करता हूँ कि आप लोग को समझ में आया होगा। चलिए बीसवां क्वेश्चन हम देखते हैं, उपसर्ग को क्या कहते हैं। उपसर्ग को एक काफ़ी बार क्वेश्चन आया, सबको पता होगा उपसर्ग को क्या कहते हैं, शब्दांश, ठीक है। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, आगे आगे बढ़ते हैं। पवन शब्द शब्द में कौन सी संधि है, पवन शब्द में हमारी कौन सी संधि हो जाती है, अयादि संधि। इसका संधि विच्छेद जब करेंगे आप, आप तो इसका संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, पो धन अन, पो धन अन, जो ओ और अ मिलकर अ हो जाते हैं, ठीक है, तो पवन हो जाएगा। और इसी तरह चयन हो जाएगा तो चे धन अन हो जाएगा, चयन हो जाएगा, ठीक है, इसी तरह, ठीक है। तो इक्कीस क्वेश्चन हो गया। बाईसवां क्वेश्चन देखिए, जिस समास के पूर्व एवं उत्तर पद दोनों समान रूप से प्रधान होते हैं उसे द्वंद्व, उसे क्या कहते हैं, द्वंद्व समास, ठीक है, इसे द्वंद्व समास कहते हैं। दोनों पद प्रधान हो गए द्वंद्व समास। हालांकि इस, इसकी परिभाषा हम आपको नेक्स्ट वाले जो पहला वाला हमारा practice set हुआ था उसमें आपको काफ़ी अच्छे तरीके से समझाए थे। तो अगर आपने कोई, अगर आप कोई भी लोग अगर वो वीडियो नहीं देखे होंगे पहला practice set तो उसे ज़रूर देख लीजिए, ताकि आप, आप लोग को <clears throat> और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें, इसमें तेईसवां क्वेश्चन हमारा क्या कर रहा है कि तिरस्कार में कौन सी संधि है। तिरस्कार में कौन संधि होती है? विसर्ग संधि होती है, सीधे सीधे। तो विसर्ग संधि में इसका संधि विच्छेद जब कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, तिरह धनकार हो जाएगा, ठीक है। जो स होता है वह विसर्ग में बदल जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि तत्सम वाला विकल्प है। तो तत्सम वाला विकल्प कौन सा है? तो हमारा कौन सा तत्सम हो जाएगा? कृष्ण। कृष्ण हमारा क्या होगा, संस्कृत वाला शब्द है, जबकि कन्हैया, कन्हैया कान, किशन, ये सब तद्भव शब्द हैं। आप लोग काफ़ी लोग पढ़े होंगे कि, कि आधा अक्षर हो या अंक की मात्रा हो या स स हो तो ये क्या हो जाते हैं, ये सब तत्सम में आते हैं। लेकिन देखिए ये अपवाद है। <clears throat> यहाँ पर देखिए ये सब तद्भव है, कान्हा भी तद्भव, कन्हैया भी तद्भव, किशन भी तद्भव, यहाँ पे कृष्ण ही यहाँ पर तत्सम है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन में बढ़ते हैं। देखिए पच्चीस क्वेश्चन को हम लोग क्या करना है कि ईयर वाला है। इस साल तो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, लेकिन आने की पूरी पूर्ण पूर्ण संभावना है। तो इसे देखिए, इसके कैसे करते हैं, देखिए इसे पढ़िए। समय को परखने वाला, ठीक है, फिर यहाँ पर यह दिया है और समय की र दिया है हमारा, रंक से धानड्य, करोड़पति से भिखारी, अपेक्षा करने वाला और अंत में हो जाता है, ठीक है। तो इसमें पढ़िए तो देखिए समय को परखने वाला, फिर इसमें पढ़िए रंक से धानड्य और, और समय की उपेक्षा करने वाला करोड़पति से भिखारी हो जाता है, ठीक है। तो यानी कि हमारा करेंट आंसर आपको क्या दिखेगा कि समय को परखने वाला रंक से धानड्य, यानी कि हमारा र आएगा पहले, फिर इसके बाद और समय की उपेक्षा करने वाला य के बाद फिर वह आएगा, वह के बाद ल आएगा, तो यानी कि र य व ल, हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी ऑप्शन ही हो जाएगा, ठीक है। सी ऑप्शन पर आगे चलेंगे, आगे चलेंगे, ठीक है। छब्बीस क्वेश्चन क्या करा है, खूंटी, खूंटी शब्द का बहुवचन है, तो इसका तो सभी लोग का आंसर पता होगा। खूंटी का बहुवचन हमारा क्या हो जाएगा, खूंटिया, ठीक है, खूंटिया, यानी कि सी ऑप्शन ही टिक करके आगे बढ़ेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर इसे नहीं, ए, ए पर नहीं लगा सकते क्योंकि चंद्रबिंदु, चंद्रबिंदु नहीं है, तो खूंटिया ही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सत्ताईसवां क्वेश्चन क्या कर रहा है कि निम्न में से कौन सा छंद दोहा का विपरीत छंद होता है। तो इसे भी हम अगले आ, उस वाले प्रैक्टिस पहले प्रैक्टिस में बताए थे। तो दोहा का क्या उल्टा हमारा क्या होता है, सोरठा होता है, जो कि इसमें किसी भी ऑप्शन में नहीं दिख रहा है, तो डी ऑप्शन ही हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि निम्न निम्नांकित पंक्तियों में से अलंकार बताइए। अलंकार है रुनित भृंग घंटावली झरत दान मधुनीर, मंद मंद आवत चलेओ कुंजरु कुंज समीर, ठीक है। इसमें कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे आपको एक शब्द दिख रहा होगा, यहाँ पर देखिए दो शब्द दिख रहे हैं, दोनों समान शब्द है, कुंजरू और कुंज। तो एक कुंज मतलब होता है हमारा हाथी और दूसरा कुंज मतलब होता है लता या कुंज, यानी कि दोनों शब्द का अलग अलग अर्थ है, या दो शब्द एक ही एक ही पंक्ति में आए हैं, तो यानी कि इसमें कौन सा अलंकार हमारा हो जाएगा, यमक अलंकार। जब दोनों, जब जब किसी भी दुआ दुआ में अगर दो शब्द आते हैं अलग अलग और उसके अलग अलग अर्थ होते हैं, एक ही शब्द आते हैं, सॉरी एक ही शब्द आते हैं और अलग अलग अर्थ होते हैं, तो उसमें कौन सा अलंकार होता है हमारा? यमक अलंकार, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि दीन दुखियों को भोजन देने की व्यवस्था। तो देखिए एक क्वेश्चन भी काफ़ी नया है, काफ़ी लोग इसमें भंडारा लगाकर ऑप्शन में चलाएंगे और काफ़ी सोचेंगे सही लगाए हैं हम, लेकिन भंडारा हमारा करेक्ट आंसर नहीं है, ठीक है। इसमें करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा सी, सदावर्त। सदावर्त ये भिखारियों को भोजन कराने की व्यवस्था है, ठीक है। तो इसमें करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा सदावर्त। और भंडारा किसे कहते हैं? भंडारा उसे कहते हैं कि काफ़ी बहुत संख्या में ज़्यादा लोगों को भोजन कराना हमारा भंडारा होता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? सदावर्त, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कीचड़ उछालना। कीचड़ उछालना का अर्थ होता है हमारा बदनाम करना, इसे तो ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, तो इस तुरंत सी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अगला हम बढ़ते हैं, उससे अच्छे तो आप हैं, कौन सा कारक है? तो इसमें हमारा जब कोई तुलना होती है, किसी से तुलना होती है, तो इसमें कौन सा हमारा कारक हो जाता है? अपादान कारक, ठीक है। तो डी ऑप्शन ही हमारा सही हो जाएगा। जब किसी से तुलना हो तो अपादान कारक होता है, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द कमल का पर्यायवाची नहीं है? कमल का पर्यायवाची नहीं है। ये भी क्वेश्चन अगले वाले पहले वाले प्रैक्टिस में हमने डिस्कस किया था, तो इसमें आपको बी ऑप्शन दिख जाएगा। उसमें बादल का बादल का था शायद, तो इसमें बादल का पर्यायवाची जलद क्या होता है? बादल का पर्यायवाची होता है। बाकी सब क्या है? बाकी सब सरोज, पंकज और जलजात, ये सब कमल के पर्यायवाची हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा जलद हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रत्यक्ष का विलोम शब्द, ये भी एक शिफ्ट में आया वाला आया हुआ क्वेश्चन है, जो कि रिसेंट में जो एग्जाम हुआ था UP POLICE का। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा होगा प्रत्यक्ष का विलोम शब्द हमारा क्या हो जाएगा? परोक्ष। प्रत्यक्ष का विलोम शब्द हमारा क्या होता है? परोक्ष होता है। इसे भी आप लोग ध्यान रख के चलिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, लिंग की दृष्टि से दही क्या है? दही क्या है? पुल्लिंग है। और बाकी सब दूध से बनने वाले सारे सारे स्त्रीलिंग होते हैं, ठीक है। लेकिन दही जो होता है हमारा पुल्लिंग होता है, ये, इसे भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रत्येक में संधि विच्छेद होगा, तो ये तो काफ़ी बार क्वेश्चन आया हुआ है, तो इसका आप सभी लोग को पता होगा प्रत्येक में कौन सा संधि होता है? प्रतिधन ईक, प्रतिदिन धन ईक, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा प्रतिधन ईक, ठीक है, प्रत्येक। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा संधि हो जाएगा प्रत्येक में? गुण संधि हो जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन हमारा क्या कर रहा है कि निम्नलिखित में से यथाविधि का सही समास है। इसका भी आपको उत्तर हमारे पहले ही practice set में मिल जाएगा। तो आपको बताया था कि अव्ययीभाव समास के जो भी उदाहरण होंगे उसमें उपसर्ग लगा होगा आगे। तो यहाँ पर देखिए यथाविधि यानी कि यथा और विधि है, यानी कि यथाविधि का मतलब हमारा उपसर्ग की तरह है, काम कर रहा है यथा, यानी कि विधि के अनुसार, तो यानी कि कौन सा हमारा ऑप्शन हो जाएगा इसमें? अव्ययीभाव समास ही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, लौकिक शब्द में प्रत्यय है, तो लौकिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? आपको सीधे सीधे दिख जाएगा इक प्रत्यय। इक प्रत्यय आप सभी लोग को पता होगा। इक प्रत्यय जब भी लगता है तो अपने अगला वर्ण को, अगला वर्ण को बड़ा कर देता है, दीर्घ कर देता है, ठीक है। जिसमें लोक में अगर इक लगेगा तो जो ओ है ओ को औ कर देगा। उसी तरह अगर समाज है, समाज में अगर इक लगेगा तो स को बड़ा स कर देगा, स को बड़ा स नहीं, स, स अ जो है, स के बाद अ है जो, उसे आ कर देगा, यानी कि सामाजिक हो जाएगा, ठीक है। ये, ये बात ध्यान रखिएगा कि जो भी आगे जो स्वर होते हैं उसे वह दीर्घ कर देता है जब इक लगता है तो, ठीक है। आगे देखिए अड़तीसवां क्वेश्चन क्या करा है। अड़तीसवां क्वेश्चन हमारा करा है कि निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द है, शुद्ध शब्द है तो शुद्ध शब्द, शुद्ध शब्द आपको चयन करना है चारों ऑप्शन में। तो शुद्ध शब्द हमारा कौन सा हो जाएगा? पूजनीय। कभी भी आप पूज्यनीय नहीं करेंगे, पूजनीय वाला कोई ऐसा वर्ड ही नहीं होता पूजनीय, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा पूजनीय, सी ऑप्शन ही सही हो जाएगा। ये पूजनीय कोई शब्द ही नहीं होता है और पूजनीय यहाँ पर ये भी कोई शब्द नहीं होता है। और यहाँ पर पूजनीय देखिए, यहाँ पर छोटा छोटा का मात्रा ये भी हमारा नहीं हो सकता, ठीक है। तो आज आशा करता हूँ कि आप लोग को practice set काफ़ी अच्छा लगा होगा और काफ़ी आपको तैयारी में हेल्प मिलेगी। आशा कर मैं ऐसा कर मैं सोच रहा हूँ कि इसी से आपको को एग्जाम में हर क्वेश्चन आपको धरे हुए मिले, ठीक है। हमारी पूरी कोशिश रहेगी। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट practice set में।